हेलो दोस्तों, आपने बहुत ही शानदार वीडियो पे क्लिक कर दिया है। दोस्तों, आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आया हूँ। आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खबर है, जो अभी अभी आपका rrb NTPC का पहले शिफ्ट का पेपर हुआ है। काफ़ी आसान ये पेपर आ गया है, जैसा हमने उम्मीद किया था उससे भी ज़्यादा आसान पेपर यह आ गया है। तो दोस्तों, अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया, हंड्रेड परसेंट आप लोग सिलेक्शन के करीब पहुंच जाओगे, क्योंकि आपके जीके के, गणित के, रीजनिंग के, जनरल इंटेलिजेंस के जो भी सवाल पूछे गए हैं सभी को मैं ट्रिक से कराने वाला हूं। अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया, अगले पेपर में आपके यहाँ से नौ से दस सवाल आपके रिपीट करने वाले हैं। तो गाइस जल्दी से देख लेते हैं, सभी सवालों के उत्तर फटाफट देख लेते हैं। पेपर बड़ा आसान था, आप आराम से कर सकते थे। तो दोस्तों, अगर आप अपने मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, दो हज़ार इक्कीस में एक सरकारी नौकरी लेना चाहते हो, सभी सब्जेक्ट को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, इस चैनल का लाल कलर का बटन दबाकर नीचे की साइड चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को ऑल कर लेंगे, ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल एग्जामेटिक स्टडी पर आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो गाइज देख लेते हैं, जल्दी से एक एक सवालों को कर लेते हैं। पहला सवाल आपके सामने है, दक्षिण पूर्व रेलवे का मुख्यालय कहाँ पर है? साउथ ईस्ट रेलवे का मुख्यालय कहाँ पर है? यह आपका कोलकाता में है। देख लेते हैं अगला सवाल, भारत के संविधान को बनाने के लिए गठित संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो गाइज इनका नाम था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। देख लेते हैं अगला सवाल, भारत का सबसे बड़ा रेलवे प्लेटफॉर्म कौन सा है? ये कहाँ पर स्थित है? ये आपका है गोरखपुर में। देख लेते हैं अगला सवाल, काफी आसान ये पेपर था। भारत की पहली महिला रेल मंत्री कौन बनी थी? तो गाइज इनका नाम था ममता बनर्जी। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं सभी प्यारे बच्चों ने वीडियो को लाइक कर दिया होगा। मम्मी पापा का सपना पूरा करने के लिए आपने नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया होगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, भारतीय रेलवे को कितने जोन में बांटा गया है? तो गाइज ये बांटा गया है सत्रह जोन में। सेवनटीन जोन इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, वर्ल्ड अर्थराइट डे कब मनाया जाता है? यह मनाया जाता है बारह अक्टूबर को। ट्वेल्व अक्टूबर इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, भारत में कपास का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? तो गाइस ये आपका है गुजरात राज्य है। देख लेते हैं अगला सवाल, भारत में काली मिर्च का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? तो गाइस ये आपका केरल राज्य है। केरल इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल, भावाई कौन से राज्य का डांस है? भावाई आपका गुजरात राज्य का एक डांस है। देख लेते हैं अगला सवाल, किस देश की संसद नेसेट को देश के बजट संबंधी विवाद के बाद भंग कर दिया गया है? तो, तो गाइस ये कौन सा देश है? इनका नाम है इजराइल। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, जो आपके लाल रक्त कण होता है यानी आरबीसी होती है, रेड ब्लड सेल्स, इनका जीवन काल कितना होता है? ये होता है 120 डेज। ये भी आपको याद रखना है। बड़ा आसान सवाल था। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, बंगाल का विभाजन कब हुआ था? तो गाइस ये हुआ था 1905 में, 1905 इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं गाइस अगला इंपॉर्टेंट सवाल। तो गाइस एक सवाल ये भी पूछा गया, हाल ही में किस राज्य में बंदरों के लिए एक बचाव और पुनर्वास केंद्र यानी मंकी रिहेबिलिटेशन सेंटर की स्थापना की गई? तो गाइस ये की गई थी तेलंगाना में। देख लेते हैं अगला सवाल, कथकली कौन से राज्य का डांस है? कथकली आपका कर्नाटक राज्य का एक डांस है। देख लेते हैं अगला सवाल, भारतीय रेलवे की स्थापना कब हुई थी? ये हुई थी 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन में, यानी अठारह सौ तिरपन में सबसे पहले भारत में रेल चली थी। कहाँ से कहाँ तक? मुंबई से थाने तक। ये भी आपको याद रखना है। कहाँ से कहाँ तक चली थी? ये चली थी आपकी मुंबई से थाने तक, ये आपको याद रखना है। ठीक है गाइस, देख लेते हैं अगला सवाल क्या पूछा गया। तो दोस्तों एक सवाल ये आपका रीजनिंग का पूछा गया, इसको कैसे करना था। यहाँ पर सितार का संबंध म्यूजिक से दिया गया है और यहाँ पर पूछ रहा है इसके जैसा ऑप्शन कौन सा होगा। पिक्चर का संबंध पेंट से होगा, ये इससे मैच नहीं करेगा। गिटार साउंड का संबंध गिटार से होगा, ये भी मैच नहीं करेगा। ऑथर का संबंध बुक का संबंध ऑथर से होगा, ये भी नहीं। जो बच्चा बी ऑप्शन मार के आ गया उनका करेक्ट आंसर हो गया। आप लोग इस तरीके से सवाल करके आ सकते थे। आगे बढ़ लेते गाइस, पूरी जानकारी देख लेते हैं। एक सवाल ये भी पूछा गया, क्या पूछा गया ये सवाल? एक तो ये दिया गया था डीईए का कोड दिया गया है, इसका कोड पूछा है। तो गाइज डीईए का कोड दिया गया है 10। इसको बनाने के लिए क्या करेंगे, डी का कोड क्या होता है 4, ई का कोड 5 और ए का कोड 1, इनको जोड़ेंगे तो 10 आ जाएगा। यानी यही लॉजिक आपका यहाँ पर भी काम करेगा। दोस्तों पेपर आसान था। अगर दोस्तों मेरे द्वारा कोई भूल चूक हो गई हो, मैं मेरे से गलती से टाइपिंग हो गई हो तो उसके लिए सॉरी। तो क्या हुआ है, इसका ऑप्शन इसको करेंगे, ए क्या, ए का कोड क्या होता है 1, सी का 3 और ई का 5। जब आप इनको जोड़ोगे तो आएगा 9। लेकिन दोस्तों आपको 9 ऑप्शन में नहीं है, 10 दो बार दिया गया है, तो 9 इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। आप लोग इस तरीके से सवाल करके आ सकते थे। आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल भी देख लेते हैं। एक सवाल ये भी बेहतरीन पूछा गया, इसमें बताना है चार ऑप्शन में से ओड कौन सा होगा, अलग कौन सा होगा। तो गाइज इसमें ये चार होगा दो का स्क्वायर, नौ होगा तीन का स्क्वायर, छः छत्तीस होगा छः का स्क्वायर, ये होगा सात का स्क्वायर, ये चार का स्क्वायर, ये पाँच का स्क्वायर, तो ये आपका आठ का स्क्वायर। लेकिन अस्सी आपका कोई भी स्क्वायर नहीं होता, यानी ये डी ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। आप लोग इस तरीके से सवाल करके आ सकते थे। आगे बढ़ लेते गाइस अगला सवाल भी। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपने लाइक कर दिया होगा और आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा सभी गवर्नमेंट एग्जाम के ट्रिक के लिए। देख लेते हैं अगला सवाल। तो दोस्तों एक ये पत्ती वाला सवाल पूछा गया, चार पत्ती एक जगह पर दी गई थी, इनमें से एक पत्ती गायब है। आपको बताना है वह ऑप्शन कौन सा होगा जो पत्ती गायब है। तो दोस्तों यहाँ पर हिंट दे देता हूं मैं, पत्ती इस प्रकार की होगी कुछ कुछ, ठीक है गाइस। ऑप्शन देख लेते हैं, लेकिन ये डंडी होनी चाहिए, यहाँ पर डंडी गायब है, ये गलत हो गया। डंडी नीचे हो गई, ये गलत हो गया। डंडी गायब है, ये भी गलत हो गया। जो बच्चा बी ऑप्शन मार के आ गया उनका राइट आंसर हो गया। आप लोग इस तरीके से सवाल करके आ सकते थे। आगे बढ़ लेते गाइस, इंपॉर्टेंट जानकारी ले लेते हैं। तो दोस्तों जो भी बच्चों ने यहाँ पर सवाल बताए हंड्रेड परसेंट रियल सवाल यहाँ पर मैंने आपको बता दिए हैं। अगर आप 2021 में एक नौकरी लेना चाहते हो, मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, सभी सब्जेक्ट को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, हमारे चैनल को लाल कलर का बटन दबाकर नीचे की साइड चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को ऑल कर लेंगे, ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमारे channel YouTube channel study Examatic study पर आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो दोस्तों वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, अगले पेपर के लिए आपको best of luck. Thank you so much, धन्यवाद।